सो है नमस्कार दोस्तों, कैसे आप सभी लोग? स्वागत करता हूं आप सभी लोग का आज की हमारी कोई लेटेस्ट वीडियो में। आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि Groww App के अंदर यहाँ पर Stock Margin क्या होता है। आप में से काफ़ी सारे भाइयों के मेरे पास यहाँ पर कमेंट बॉक्स में सवाल आते हैं कि क्या हम लोग Groww App में Stock Margin वापस मिलेगा। तो आज की इस वीडियो में आप लोग सारे डाउट्स क्लियर करने वाला हूँ। आप लोग कौन सा Stock Margin यहाँ पर मिलता है, कौन सा नहीं मिलता है, यहाँ पर Stock Margin क्या होता है, क्लोजिंग बैलेंस क्या होता है, इसमें जो इक्विटी होल्ड पर रहता है वो क्या होता है, इसके साथ साथ यहाँ पर जो ट्वेंटी परसेंट अमाउंट रहता है वो क्या रहता है, ये सारी चीज़ों के बारे में इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे। आप लोगों को मैं सारी चीज़ें बताऊंगा, तो आप लोग बने इस वीडियो पर। ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा खास होने वाला है, सारी चीज़ें आप लोगों को समझ में आ जाएगी, आप लोगों के सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। इस वीडियो को देखने के बाद आप लोग इस वीडियो को पूरा देखिएगा, एक एक पार्ट काफ़ी ज़्यादा कीमती है और यहाँ पर ध्यान से आप लोग सुनिए, यहाँ पर तभी आप लोगों को समझ में आएगा कि देखिए Groww App के अंदर Stock Margin क्या है। अभी आप लोग जैसे कि देख सकते हो यहाँ पर देखो मेरे पास सबसे ऊपर है बैलेंस फॉर स्टॉक्स, नीचे यहाँ पर क्लोजिंग बैलेंस, उसके नीचे Stock Margin. अब आप लोग एक चीज़ देखो, Stock Margin यहाँ पर प्लस है और प्लस में यहाँ पर देखिए मैं Stock Margin के ऊपर टैप कर रहा हूँ ना, तो देखो यहाँ पर आप देखोगे इक्विटी, यहाँ पर डिलीवरी और ट्वेंटी परसेंट डिलीवरी सेल आ रहा है। अब यहाँ पर देखो आप में से कई सारे लोग मुझसे पूछते हैं मुझे Stock Margin मिलेगा नहीं, तो देखो सबसे पहले मैं उसको क्लियर करने वाला हूँ। तो यहाँ पर अभी तुम Stock Margin प्लस में देख रहे हो ना, तो मेरे पास जो Stock Margin प्लस में है ना ये मुझे मिलेगा। क्यों मिलेगा? क्योंकि यहाँ पर मैंने प्लस का मतलब है शेयर्स को बेचा है और शेयर्स को बेचा हुआ पैसा मेरे पास आएगा, आप लोगों को मैं यहाँ पर बता दूं, इसलिए मेरे पास यहाँ पर Stock Margin प्लस आ रहा है। और यहाँ पर देखिए यदि माइनस आता है ना, इसका मतलब है आप लोगों का जो पैसा है ना वो आप लोगों ने सिंपली देखिए किसी भी शेयर को खरीदने में दिया है, तो वो पैसा वहां पर इन्वेस्ट हुआ है, वो पैसा आपको नहीं मिलेगा। वो आप लोगों का एक डाउट क्लियर हो गया होगा कि यहाँ पर देखिए Stock Margin के अंदर यहाँ पर जो माइनस प्लस रहता है इसका क्या मतलब होता है और आपको कौन सा यहाँ पर पैसा मिलेगा कौन सा नहीं मिलेगा। अब चलिए शुरुआत करते हैं कौन सी चीज़ क्या है। तो देखो सबसे ऊपर तुम जो देख रहे हो ना बैलेंस फॉर स्टॉक्स, इसका मतलब है फिलहाल में जो यहाँ पर सबसे ऊपर तुम जो पैसा देख रहे हो ना बैलेंस फॉर स्टॉक्स में, इससे तुम यहाँ पर म्यूचुअल फंड खरीद सकते हो। इसके साथ साथ यहाँ पर देखिए तुम फिर से इसको स्टॉक्स में इन्वेस्ट कर सकते हो। यहाँ पर फिलहाल में तुम इस बैलेंस को यूज कर सकते हो। और इसके बाद इसके नीचे जो क्लोजिंग बैलेंस है ना, यहाँ पर आप लोग देखोगे यहाँ पर अट्ठारह रुपये सैंतीस पैसे। तो यहाँ पर देखो जो पैसा है ना, ये पैसा लास्ट टाइम मेरे पास था। मतलब देखिए तुमने कोई भी पैसा यहाँ पर फिलहाल में आज ऐड किया हो या फिर तुमने किसी भी शेयर को बेचा हो, तो यहाँ पर देखो उससे पहले जो लास्ट टाइम तुम्हारे पास जो पैसा तुम्हारे Groww App के वॉलेट में अवेलेबल था ना, वो था यहाँ पर देखिए अट्ठारह रुपये सैंतीस पैसे। तो ये वो पैसा है जो लास्ट टाइम मेरे पास था। लास्ट टाइम मेरा जो क्लोजिंग बैलेंस था वो ये है, मतलब मेरा आखिरी बार जो मेरे वॉलेट में जो पैसा था ना वो ये है। इसके बाद नीचे चलिए Stock Margin पे आते हैं। Stock Margin में सबसे ऊपर इक्विटी देख रहे हो ना, इसका मतलब यहाँ पर यह है कि फिलहाल में शेयर्स बेचने के बाद जो पैसा मेरे पास आया है ना वो सबसे ऊपर शो कर रहा है। ये होता है यहाँ पर इक्विटी में शो करता है। इसके बाद डिलीवरी में तुम लोग देख रहे हो ना, मतलब जो शेयर्स मैंने बेचे हैं ना उसका जो टोटल पैसा है ना वो इतना हो रहा है। मतलब देखो मैंने टोटल यहाँ पर चार हज़ार एक सौ बावन रुपये के शेयर बेचे हैं। तो देखो यहाँ पर मैंने चार हज़ार एक सौ बावन रुपये के शेयर्स को यहाँ पर सेल किया हुआ है, वो यहाँ पर टोटल डिलीवरी में आ रहा है। और इसका जो ट्वेंटी परसेंट अमाउंट है ना, जो डिलीवरी सेल का अमाउंट है वो है आठ सौ तीस रुपये। तुम लोग यहाँ पर देख पा रहे हो। तो ये आठ सौ तीस।
रुपये फिलहाल में होल्ड में है। ये मेरे पास कब आएगा, यहाँ पर देखो ये मेरे पास आज रात में आ जाएगा। यहाँ पर देखो लिखा हुआ है अवेलेबल बाय टू नाइट। इस पर आप लोग वाई पर क्लिक करोगे ना, यहाँ से आप लोगों को सारी चीज़ें पता चल जाएगी कि यहाँ पर ये ऐसा क्यों होता है, क्योंकि यहाँ पर क्लियर मेंशन किया गया है कि यहाँ पर ऐसे नियम, ऐसा रेगुलेशन है, इसके कारण यहाँ पर ऐसा होता है। तो यहाँ पर आप लोग कोई डरने वाली बात नहीं है, ट्वेंटी परसेंट पैसा आप लोगों के पास आ जाता है। सो देखिए मुझे लगता है आप लोगों को चीज़ें समझ में आ गई होगी कि यहाँ पर देखिए Groww App के अंदर Stock Margin क्या होता है, प्लस माइनस क्या होता है, आप लोग कौन सा Stock Margin वाला पैसा मिलेगा और कौन सा नहीं मिलेगा, ये क्यों दिखाता है। यहाँ पर आप लोग का जो पैसा ट्वेंटी परसेंट होल्ड में रहता है वो आप लोग कब मिलेगा, वो आप लोगों को कब मिलेगा। इसके साथ साथ यहाँ पर अब आप लोग सोचेंगे इस पैसे को यदि आपको विथड्रॉ करना है और अभी आप विथड्रॉ करने जाएंगे तो यहाँ पर ये विथड्रॉ नहीं होगा। तो मैं आपको कहना चाहूँगा यह पैसा यहाँ पर देखिए दो, ये पैसा यहाँ पर दो दिन के बाद विथड्रॉ हो सकता है। आप लोग दो दिन के बाद इस पैसे को विथड्रॉ कर सकते हैं। देखो यहाँ पर Groww App है यदि, तो देखिए यदि हम लोग Groww App यूज़ करते हैं तो Groww App यूज़ करने के साथ साथ हमारे लिए Stock Margin के बारे में जानना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी रहता है कि यहाँ पर Stock Margin क्या है। तो मैंने सोचा कि आपको समझाऊँ इसके अंदर जो Stock Margin के अंदर सारी चीज़ें ना, ये आप लोगों को मैं समझा दूँ कि आखिर ये है क्या, किसका मतलब क्या है और ये क्यों दिखाता है। क्योंकि देखो इसके रिलेटेड आप लोग के मन में काफ़ी ज़्यादा डाउट रहता है और ये चीज़ आपको परेशान करती है। जिस चीज़ का डाउट हम लोग का क्लियर हो जाता है तो देखो वो चीज़ हमको काफ़ी ज़्यादा आसान लगती है और काफ़ी सिंपल लगती है। तो मैंने सोचा आप लोगों को सरल भाषा में, आसान भाषा में यहाँ पर अपने तरीके से बताऊँ कि आखिर Groww App के अंदर जो सारी चीज़ें आ रही है ना, Stock Margin है, यहाँ पर जो सारी चीज़ें हैं ना, ये प्लस माइनस या फिर कौन सा मिलेगा कौन सा नहीं मिलेगा, ये सारी चीज़ें जो है ना, ये मैं आप लोगों को समझाऊँ। तो मैंने आप लोगों को समझा दिया। सो होप मुझे लगता है आप लोग समझ गए होंगे कि यहाँ पर Stock Margin Groww App के अंदर आखिर क्या होता है।